छत्तीसगढ़ के सीएम भूपेश बघेल को उत्तर प्रदेश के लखनऊ एयरपोर्ट पर रोक लिया गया है। दरअसल लखीमपुर खीरी कांड के बाद भूपेश बघेल लखनऊ रवाना हुए थे। उत्तर प्रदेश पुलिस ने उन्हें हवाई अड्डे से बाहर निकलने से रोक दिया, उन्हें वहीं से वापस जाने को कहा गया। छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल को आपको बता दें, लखनऊ के चौधरी चरण सिंह एयरपोर्ट से बाहर जाते वक्त रोक लिया गया, जिसके बाद सीएम भूपेश बघेल एयरपोर्ट पर ही धरने पर बैठ गए। इसकी जानकारी खुद छत्तीसगढ़ के सीएम भूपेश बघेल ने अपने ट्विटर अकाउंट के जरिए दी है। उन्होंने ट्वीट करते हुए अपनी तस्वीर साझा की और बताया कि उन्हें किस तरह से एयरपोर्ट से बाहर निकलने से रोका जा रहा है। इतना ही नहीं, भूपेश बघेल ने एयरपोर्ट से ही मीडिया से भी बातचीत की। वहीं एक वीडियो भी जारी किया जिसमें भूपेश बघेल ने स्थानीय पुलिस से कहा है कि मैं लखीमपुर खीरी नहीं जाऊंगा, मुझे बाहर जाने दिया जाए।
और सीतापुर में हमारे लगा 144 धारा लखीमपुर में, हम लखीमपुर तो जा नहीं रहे हैं, रोकने का औचित्य क्या है?
ज्ञात हुआ है कि आपके द्वारा किया जाने वाला कृत्य से माननीय।
हाँ पढ़े पढ़िए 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 पढ़िए। नहीं नहीं बैठेंगे नहीं, बैठे। हमको क्यों रोका जा रहा है भाई? हम कहीं नहीं जा रहे हैं, हम पीसीसी जाएंगे, हम कोई लखीमपुर तो जा नहीं रहे हैं, फिर रोकने का औचित्य क्या?
हम दोनों
ना नहीं नहीं जाएंगे, बताइए पहले।
सर हमारे
जबरदस्ती मेरे साथ कर रहे हो
नहीं नहीं सर, कैसे
तो फिर मुझे जाने दीजिए। मैं आपके लखीमपुर नहीं जा रहा हूँ, मैं आपके लखीमपुर नहीं जा रहा हूँ। 144 धारा वहां लगी हुई है, लखनऊ में नहीं।
लखनऊ में भी है सर, सॉरी सर, लखनऊ में भी है।
हाँ लखनऊ सब जगह लगा है, ठीक है, फिर हम यहीं बैठते हैं।
लखनऊ में Sir please.
बताया जा रहा है कि भूपेश बघेल दिल्ली से लखनऊ के लिए रवाना हुए थे। वहां से वे उत्तर प्रदेश कांग्रेस के मुख्यालय नेहरू भवन जाने वाले थे। वहां प्रेस कॉन्फ्रेंस और स्थानीय नेताओं के साथ बैठक भी करने वाले थे और ये भी अनुमान लगाया जा रहा है कि वो लखीमपुर खीरी भी जाने वाले थे। लेकिन इस बीच लखनऊ एयरपोर्ट पर फिलहाल उन्हें रोक दिया गया है, जहां पर वो धरने पर बैठ गए हैं। Madhya pradesh और छत्तीसगढ़ से जुड़ी तमाम खबरों के लिए बने रहिए MPtak के साथ।